इस सवाल में आपको दिया गया है कि एक पार्टिकल की पोजिशन x is equal to 16t minus 2t स्वाय से दिया है आपको इसका displacement और distance रेवल पुछा गया है up to 2 seconds and up to 6 seconds आपको distance निकालना है और displacement निकालना है तो equation से displacement निकालना हमेशा असान पड़ता है स्वाइड निकालना हमेशा निकालना हमेशा निकालना हमेशा पोजिशन when time is equal to 0 कितना है जो जाएगा 16 into 0 minus 2 into 0 square जैनी 0 पोजिशन अटक्ष तम is equal to 2 कितना हमेशा 16 into 2 minus 2 into 2 square is equal to 24 and position at time t is equal to 6 seconds which will be equal to 16 into 6 minus 2 into 6 square which is equal to 96 minus 72 yani 24. displacement up to 2 seconds is equal to position at 2 seconds minus position at 0 seconds which is equal to 24 meter. similarly displacement up to 6 seconds is equal to position at 6 seconds minus position at time t is equal to 0 which is again equal to 24 minus 0 24 meter. मतलब 2 seconds और 6 seconds दोनई टाइम के displacement कितना है 24 में आपसे अगले पार्ट है पूछा गया है distance टैवल कैसे निकाल देखिए देखिए पोजीशन निकालना आसान क्यों परता है क्योंकि पोजीशन इस सिंप्री फाइनल पोजीशन माइनस इनिश्य पोजीशन अगाना है पर distance टैवल के लिए आपको यह देखना पड़ेगा कि पास कौन सा लिया रास्त्या पार्टिकल रास्ते मुड़ा या नहीं मुड़ा यह सब कुछ देखना हो और इसलिए हमारे पास क्याता रीटा है हमें पता है कि जब भी पार्टिकल टर्न अराउंड करेगा उसकी विलास्ती जीरो हो रही है यह निगाले तो देखते हैं विलास्ती कितना होता है इसको दी एकस दीती इसको डिफ्रेंटियल करते हैं टाइम के रस्पर्ट में 16-14 विलास्ती इसकोल टो जीरोओ इम्पलाइस तीज एक इसकोल टो फो सेंस तो यह भी एक ऐसा टाइम आगया जहांपर हमें पॉजिशन निकलना ज्रूरी है तो यह वो पता लगा सकें कि पार्टिकल कहां से बोड़ रहा है तो दिख्ते हैं पॉजिशन एड फोर सेकंट्स केतना हो जाएए पॉजिशन आट फोर सेकंट्स इन इकवल तो 16 इन्टू 4-2 इन्टू 4 square which is equal to 64 minus 32 32 meters तो आपका position at 4 seconds भी आपको बता चल गया 32 meters अब देखते हैं पार्टिकल का path कैसा है t is equal to 0 पर पार्टिकल है x is equal to 0 नहीं से चुरू को ती is equal to 2 seconds पर 24 पहुंच गया t is equal to 2 seconds पर ये x is equal to 24 पहुंच गया t is equal to 4 seconds पहुंच गया 32 meters यहाँ पर चाके इसकी विलास्टी 0 हुए t is equal to 4 seconds पर ये है आपका 32 meters और इसके बाद ये पार्टिकल टर्नेराउंड करके वापस आगया x is equal to 24 पे कब t is equal to 4 seconds 6 seconds पही इसका x is equal to 24 meters ये आपसे distance travel पुचा गया ये अपको 2 seconds and up to 6 seconds तो distance travel बतलब पाथलेंथ पाथलेंथ अप्तू तो 2 सेकंद्स इसिंप्ली यहां से यहां तक का इस्तेंघ्श इस 24 मोटेश अद्बट अप्तू 6 सेकंद्स घाऊ घया पिर आगे जागे पीफ्छे आ गया पाथ कितना हो जाएगा 24 प्लस 24 से आगे गया 32 तक 8 प्लस 32 से आपस 24 आया 8 विच इपल to 40 meters तो path length up to 2 seconds is 24 meters and path length up to 6 seconds is 40 meters तो आपका distance level भी आगया है displacement भी आगया है दूनों आगया है required time thank you